Hello everyone, this is your master teacher Surabhi Gupta from Vedantu and मेरी कक्षा में आपका स्वागत है। Welcome to today session जहां पर हम लोग करने वाले हैं आपका Board Exam Paper LEAKED। मतलब हम बात करने वाले हैं कि आपका 2024 सोशल स्टडीज का Board Exam Paper कैसा आएगा। इसमें मैं आप अपने आप, आप मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि मेरे हिसाब से कौन से चैप्टर से क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आ सकते हैं वगैरह वगैरह। हम बात करने वाले हैं कि कितना लिखना है आपको हर एक क्वेश्चन में, कैसे अटेम्प्ट करना है question paper, all of that, ठीक है। So this is going to be a kind of session जिसमें आपको थोड़ी ऐसी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है जो शायद आपको लगे बेसिक, बट जिसको बिना जाने आप एग्जाम दे भी नहीं सकते, ठीक है। So without much ado let us start. Start करने से पहले वीडियो को लाइक कर दो, किस बात का इंतजार है, and do not forget to subscribe to the channel of Vedantu class 9 and 10। Guys, ये चैनल हमने शुरू किया है सिर्फ इसीलिए सो that class 10 के बच्चों को हम from the starting point to the ending point हाथ पकड़ के ले जाएं। You know, for me I want कि by the end of the year बहुत सारे बच्चों के मुंह पे हो कि class 9 एंड 10 SST मतलब सुरभि मैम है, है ना। हमने क्लास 9 और 10 SST Surabhi ma'am से ही पढ़ा है, तो that would make me very happy, ठीक है। चलो मेरे बारे में थोड़ा बहुत उन बच्चों के लिए जो मेरे बारे में बिल्कुल नहीं जानते, my name is Surabhi Gupta. Uh, मैंने अपना बैचलर्स किया है Lady Shri Ram college Delhi University से, मास्टर्स किया है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से। I was an assistant professor in Miranda House Delhi University. फिर मैं यहाँ आई, मैंने कुछ कंपनीज में काम किया और अब मैं हूँ वेदांतु में और आप लोगों को पढ़ा रही हूँ SST फ्रॉम बैंगलोर, ठीक है। काफ़ी टाइम बाद वापस से अपना इंट्रोडक्शन दे रही हूँ बिकॉज I thought नए बच्चे होंगे उनको मेरे बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होगा। हाँ, but I am from Delhi. बहुत बच्चे कहते हैं ma'am are you a South Indian, लगती हूँ बट हूँ नहीं। I was born in Chennai, पर मेरे बारे में कभी और बात करेंगे। चलो शुरू करते हैं। I have absolutely no idea कि पेपर कैसा आएगा। अगर आप भी इसी इंसान की तरह हो तो आज के सेशन के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। Now guys, आपके सोशल स्टडीज के पेपर में होगा section A, section B, section C, section D, section E and finally section F जो मैप बेस्ड क्वेश्चन है। जो सेक्शन ए है वो पूरा का पूरा एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है। ये सीबीएसई ने 2 साल से शुरू किया है, उससे पहले करता नहीं था। उससे पहले 1 मार्कर लिखने को भी मिलता था, बट अब it's purely an MCQ session, मतलब सेक्शन। अब आप कहोगे कि मैम आपको क्या लगता है इससे पेपर इजी होता है या डिफिकल्ट होता है? बहुत बच्चे कहेंगे इजी होता है क्योंकि आपको मार्क ही तो करना है आंसर, बट मेरे हिसाब से डिफिकल्ट होता है क्योंकि जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं पूछ सकते। बट एमसीक्यू की ऐसी एमसीक्यू की you know ये क्वालिटी है, uh, या फिर क्या बोलूँ, the best thing about MCQ for me as a teacher is मैं थोड़ा घुमा फिरा के भी क्वेश्चन पूछ सकती हूँ, थोड़ा कंफ्यूजिंग ऑप्शन दे सकती हूँ बच्चे को, जिससे मैं उसका कॉम्पिटेंसी जज कर पाऊँ। तो the most of the competency based question जो आपके कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं वो सेक्शन ए में ही आते हैं। तो आउट ऑफ ट्वेंटी क्वेश्चन अगर हम सैम्पल पेपर में देखें, ट्वेल्व क्वेश्चन जो है वो हॉट क्वेश्चन थे, थोड़े से या तो हायर ऑर्डर वाले थे, थोड़े हाई लेवल के थे, या फिर आपके कॉन्सेप्ट को जज कर रहे थे। डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत कम आते हैं सेक्शन ए में, ठीक है। अच्छा, अब आपको आंसर शीट में लिखना कैसे आपको पता है, इस बारे में हम और पेपर प्रेजेंटेशन में भी बात करेंगे, बट हमेशा प्रॉपरली मार्किंग करनी है और पूरा जो है ऑप्शन को लिखना है। ये नहीं बस लिखा second is third point, third option, लिखो ऑप्शन में क्या है। अब हम आते हैं सेक्शन बी पे, टू मार्कर क्वेश्चन। नाउ गाइस, भाई साहब, ओहो, एनीवेज, तो टू मार्कर क्वेश्चन यहाँ पर मैं कहूंगी कि दो क्वेश्चन है, दो, एक क्वेश्चन पूछा गया है तो दो पॉइंट्स लिखने की पूरी कोशिश करना, और अगर तीन पॉइंट्स लिख सको तो और भी अच्छी बात है, पर अगर दो छोटे अगर दो छोटे पॉइंट्स है तो तीन पॉइंट्स लिखो, दो बड़े पॉइंट्स है तो दो पॉइंट्स पे ही रहने दो, है ना। बहुत बच्चे बोलते हैं मैम इस क्वेश्चन में तो एक ही पॉइंट है, तो एक ही पॉइंट लिख के आ जाओ यार, पर अच्छी तरीके से लिखना है, है ना। यहाँ पर अब लिखा हुआ है forty words, but I would not say go by words, instead go by points, ठीक है। तो यहाँ पर डिपेंडिंग अपॉन कितना बड़ा पॉइंट है, एक या दो पॉइंट आपको लिखना है। फिर हम आते हैं सेक्शन सी या three marker question. Three marker question थोड़े से बड़े हो जाते हैं, यहाँ पर भी ट्राई करो थ्री या फोर पॉइंट्स लिखने का, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन कितने बड़े आपके पॉइंट्स हैं। फिर हम आते हैं सेक्शन डी, फाइव मार्कर। अच्छा, कॉम्पिटेंसी बेस्ड आपको टू मार्कर और थ्री मार्कर में भी दिखते हैं, फाइव मार्कर में शायद एक आ जाएगा, वो भी सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी या मनी एंड क्रेडिट से काफी आता है, है ना। नहीं तो हिस्ट्री में डायरेक्ट क्वेश्चन आपका फाइव मार्कर पे आता ही आता है। फाइव मार्कर क्वेश्चंस जो हैं आपके चार होते हैं। इसमें आपको पहला जो क्वेश्चन होता है फाइव मार्कर, वो ऑप्शन की तरह आता है, मतलब आपको हिस्ट्री के दो क्वेश्चंस दे दिए जाएंगे, उसमें से आपको एक चूज करना है। हिस्ट्री में हमेशा अच्छी बात यह है कि आपको ऑप्शंस आते हैं, you have to choose, right. अच्छा, यहाँ पर आपको फाइव पॉइंट्स लिखने ही लिखने हैं कंपल्सरी, ठीक है, इट इज कंपल्सरी. जिसे ज्यादा पॉइंट्स लिखना चाहो तो भाई आपकी मर्जी है, ज्यादा लिखने से कभी मार्क्स कम नहीं होते, बट क्या होता है ना कि एग्जामिनर के पास बहुत सारे पेपर्स होते हैं चेक करने को, तो you don't want to irritate the examiner, तो अपना जितना आप कंसाइज, जितना आप टू द पॉइंट लिखोगे उतने आपको एग्जामिनर खुश होकर मार्क्स देगा, ठीक है। तो आपका ये फाइव पॉइंट्स आपको लिखने हैं फॉर फाइव मार्कर क्वेश्चन।
अब हम आते हैं केस बेस्ड क्वेश्चन पे। केस बेस्ड क्वेश्चन होता है जिसमें आपको एक केस दे दिया जाता है, आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाता है और उसके ऊपर आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब ये जो पैराग्राफ है ये किताब के अंदर से भी हो सकता है, कोई आप पैराग्राफ उठा लिया, कोई सोर्स उठा लिया, या फिर चैप्टर के बाहर भी रैंडम न्यूज़पेपर आर्टिकल भी हो सकता है, पर जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो रिलेटेड टू द पैराग्राफ होंगे या रिलेटेड टू द कॉन्सेप्ट जो आपने बुक में पढ़ा है उससे होंगे। केस बेस्ड क्वेश्चन करना कैसे है, आपको पहले देखना है कि केस जो है वो आपका बुक से है या बाहर से। अगर बुक से है तो डायरेक्ट क्वेश्चन पे जाके आप सॉल्व कर सकते हो शायद, लेकिन अगर आपकी बुक से बाहर है तो केस को ध्यान से पढ़ना, क्योंकि उससे क्या होता है ना, कभी बहुत बार अगर केस बाहर आउट ऑफ सिलेबस है तो जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है वो डायरेक्टली उसका आंसर आपको केस में मिल जाएगा। This is one of the most easiest to score. मैं बताऊंगी क्या ईजिएस्ट टू स्कोर है, तो दैट इज योर 12 मार्क्स का केस बेस्ड क्वेश्चन। फाइनली हम आते हैं सेक्शन एफ पे, दैट इज मैप बेस्ड। अब इसमें जो दो मार्क हिस्ट्री का है ना, उसमें तो बेटा आपको फुल दो मिलने चाहिए, क्योंकि इतना आसान है हिस्ट्री का मैप, उसमें पहले से मार्किंग होती है, आपको बस नाम लिखना होता है। फॉर एग्जाम्पल लिखा होगा कि यहाँ पर गांधी जी ने अपना सिविल डिसोबीडियंस तोड़ा था, आपको पता है आंसर डांडी है, मार्क्ड भी है, बस डांडी लिखना है आपको। ज्योग्राफी के मैप्स थोड़े से डिफिकल्ट इसीलिए है क्योंकि बहुत सारे मैप्स है करने को और आता सिर्फ तीन मार्क्स का है, तीन मार्क्स भी बहुत होता है, लेकिन तो आपको मैप्स अच्छी तरीके से करने हैं, ठीक है। अब अगर हम देखें कि what is the most scoring of all of these sections, तो बेटा ये 20 मार्क्स का काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग हो जाता है, क्योंकि इसमें ऑप्शंस है तो आप बेस्ट तुक्का भी लगा सकते हो अगर आपको क्लियर नहीं है आंसर। फिर आपका ये फाइव मार्कर जो है काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग है, क्योंकि यहाँ डायरेक्ट क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं। फाइव मार्कर को हम प्रिडिक्ट भी करते हैं। लास्ट ईयर जो मैंने प्रिडिक्ट किए थे ना फाइव मार्कर क्वेश्चन, वही एग्जाम में आए थे, ditto word to word. We can predict. और जैसे ही बोर्ड एग्जाम पास में आएगा मैं आपको बता दूंगी बेटा ये क्वेश्चन तो करके ही करके जाओ, आराम से 20 में से 20 आएंगे, 18 तो आ ही जाएंगे अगर आपको एक दो पॉइंट्स नहीं भी याद है तो, है ना। एंड ये आपका केस बेस्ड और ये आपका क्या कहते हैं मैप क्वेश्चन के दो दो मार्क्स, ज्योग्राफी अगर नहीं आता तो आपका 12, 14, 20, अच्छा 20, 40 प्लस 14, 54 मार्क्स का पेपर जो है इजीली स्कोरिंग है। बाकी चीजें भी है बट 54 तो इजीली स्कोरिंग है जिसमें आपको गलती नहीं करनी है। ऑलराइट, चलो अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन पेपर का डिजाइन क्या है। तो जब आपका शुरू हुआ था सीबीएसई का क्लास 10 2023-24 एकेडमिक ईयर, तो सीबीएसई ने आपको एसएसटी का ब्लूप्रिंट दिया था जिसमें आपको बताया गया था कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी का वेटेज ज़्यादा है, सिविक्स और इकोनॉमिक्स का वेटेज कम है। बट ये बदल दिया गया सीबीएसई, मतलब और, और हर चैप्टर के मार्क्स भी दिए थे जो कितना अच्छा था ना, बट सीबीएसई ने उसको वापस ले लिया और वापस से एक नया ब्लू वो निकाला पैटर्न जिसमें वापस से सेम वेटेज दी गई to history, civics, geography and economics. ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो आपको पता है कि एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन हटा दिया गया है, अगर आपके सिलेबस में है तो उसकी वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, ठीक है। Rise of nationalism in Europe five marker आएगा। देखो अलग अलग सेट्स बनते हैं क्वेश्चन पेपर के, तो फाइव मार्कर आपके सेट में या तो इस चैप्टर से आएगा या नेशनलिज्म इन इंडिया से आएगा, पर फाइव मार्कर तो आएगा ही आएगा हिस्ट्री में। अब क्योंकि एज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन हट गया है तो print of print culture and modern world से भी फाइव मार्कर आ सकता है। तो depending on what set you get, history बहुत ज्यादा स्कोरिंग है क्योंकि मेन चैप्टर्स तीन चैप्टर्स है, आपने ये तीन चैप्टर्स कर लिए ना, आपका हिस्ट्री हो गया, ठीक है। तो पांच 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 मार्क्स का आएगा ये थ्री या टू लेट्स से। तो as I told you making of the global world two marks का आएगा मैक्सिमम, या एक मार्क का ही आएगा, दो या एक या लेट्स से थ्री मार्क्स का, एक दो क्वेश्चन, दो मार्क का क्वेश्चन, एक एक मार्क का क्वेश्चन, ठीक है। बाकी जो क्वेश्चन है it is going to come from these three chapters. तो ये तीन चैप्टर्स काफी इंपॉर्टेंट हो गए अब आपके लिए। क्लियर? पॉलिटिकल साइंस पे अगर हम आए तो I have told you many times कि political parties, outcomes of democracy से काफी बार फाइव मार्कर क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। This these are one of the favourite questions of CBSE board. और वन मार्कर सबसे ज्यादा पावर शेयरिंग एंड फेडरलिज्म से आता है। जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर मुझे नहीं लगता, लेकिन जिस सेट में इनसे पांच मार्कर नहीं आते ना, उस सेट में जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट से पांच मार्कर दे देते हैं। पर गुड थिंग ये है कि जेंडर, रिलीजन, कास्ट जितना टफ चैप्टर है उतनी इजी उसके क्वेश्चंस है। तो अगर आपसे वो चैप्टर नहीं हो रहा ना जेंडर, रिलीजन, कास्ट के, तो उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने करवा रखे हैं चैनल पे उसको आप कर लो, बस उसको लर्न कर लो, चैप्टर पढ़ने की जरूरत नहीं है, उससे ही क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। So that is what you can do. Geography की बात करें तो देखो ज्योग्राफी में बहुत सारे चैप्टर्स हैं, है ना, but one of the most important chapter is agriculture, water resources, जिसमें से फाइव मार्कर, फाइव मार्कर एक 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 क्वेश्चन आता है, एक हिस्ट्री से, एक सिविक्स से, एक ज्योग्राफी से, इकोनॉमिक्स से। तो फाइव मार्कर क्वेश्चन की संभावना होती है वाटर रिसोर्सेज और एग्रीकल्चर से फ्रॉम ज्योग्राफी, ठीक है। बाकी चैप्टर्स भी इंपॉर्टेंट है। लीस्ट इंपॉर्टेंट मैं कहूंगी forest and wild life resource से वन मार्कर क्वेश्चन आता है, टू मार्कर क्वेश्चन आता है। तो I would say least important, but यार देखो मेरे कहने से मत जाओ, पढ़ना तो आपको सब कुछ है। लीस्ट इंपॉर्टेंट सबसे कम मार्क्स वाले, तो अगर आप ऐसे हो तो इन दोनों mineral energy resources, forest and wild life resource, उसको लास्ट में कर सकते हो। इकोनॉमिक्स में all the chapters are important. कुछ बच्चे कह रहे थे मैम आप इकोनॉमिक्स पे इतना स्ट्रेस क्यों करते हो, क्योंकि देखो बीस मार्क का आपका पेपर इकोनॉमिक्स का है, है ना, और इसमें सिर्फ तीन चैप्टर्स है जो आ रहे हैं, चौथा चैप्टर से इतना छोटा पार्ट आ रहा है, उससे वन या टू मार्कर ही आएगा। तो आपके पांच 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 इतने सारे मार्क्स के जो क्वेश्चंस है वो तीन चैप्टर से ही आ रहे हैं। हिस्ट्री एंड इकोनॉमिक्स बहुत स्कोरिंग है, चैप्टर्स कम है, और आपके इकोनॉमिक्स में तो चैप्टर्स की लेंथ भी कम है, इजी चैप्टर्स है, तो आपको इकोनॉमिक्स अच्छी तरीके से करना ही करना है, चाहे कुछ हो जाए। अगर आप ऐसे बच्चे हो जिसने अभी पढ़ाई शुरू नहीं की, start with economics, it is so important, ठीक है।
चलो अब सैम्पल पेपर को देखें ना, सैम्पल पेपर थोड़ा कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग है। इसमें अगर आप देखो कि हिस्ट्री में, अ, 2 मार्क्स का making of the global world, print culture 4 mark का, नेशनलिज्म इन इंडिया 7 मार्क का, rise of nationalism in Europe 7 mark का। तो क्लियरली आपको दिख रहा है कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कौन से हैं, जैसे मैंने बोला था। वैसे ही ज्योग्राफी में सिर्फ 4 चैप्टर से क्वेश्चंस आए, does not, does not mean कि बाकी चैप्टर से क्वेश्चंस नहीं आएंगे, वो आएंगे, आएंगे, पर सैम्पल पेपर एक सैम्पल है कि देखो इतने सारे, इसलिए मैं कहती हूँ कि गाइस ज्योग्राफी और सिविक्स में बहुत सारे चैप्टर्स हैं, उसमें कुछ ही चैप्टर्स से क्वेश्चंस आएंगे। वो कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स है ये भी मैं आपको बता ही देती हूँ कितनी बार, लेकिन, लेकिन जिससे चैप क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे हर चैप्टर से, वो है हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स। तो 40 मार्क्स आपकी जेब में होंगे अगर आप ये दोनों अच्छी तरह करोगे विद लिमिटेड चैप्टर्स। सिर्फ 3 चैप्टर हिस्ट्री के और 3 चैप्टर इकोनॉमिक्स के, है ना। तो दैट इज योर ज्योग्राफी का sample paper. As you know, as I told you, agriculture, water resources, resource and development, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चैप्टर्स हो जाते हैं। वैसे ही पॉलिटिकल सिविक्स में ये चैप्टर से सैंपल पेपर में ज्यादा क्वेश्चंस है, that means these chapters are more important, लेकिन डजंट मीन कि बाकी, देखो गाइस मैं बा-, यही इसीलिए बोलती हूँ कि ना बोर्ड्स में कुछ सेट्स बिल्कुल सैंपल पेपर जैसे आते हैं, उन बच्चों के ना थोड़े मजे आ जाते हैं क्योंकि they are prepared for it. But कुछ सेट्स में जो कम इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं जैसे gender, religion, caste, mineral energy resources, उसमें से 5 मार्कर आ जाता है। तो आपको नहीं पता आपके इलाके में किस टाइप का सेट आएगा, तो आपको करना सब कुछ है, but you should be more impo-, more prepared with more important topics, है ना। ठीक है, इकोनॉमिक्स में एज आई टोल्ड यू सब कुछ इंपॉर्टेंट है, स्पेशली द फर्स्ट 3 चैप्टर्स। ये आपके हो गए ना तो आपका बहुत ज्यादा बेड़ा जो है पार हो जाएगा, right. I have no clue what बेड़ा एंड पार मींस, बट ये अभिषेक सर ने मुझे सिखाया है, राइट। तो गाइस दैट इज इट, इस तरीके का आएगा आपका एसएसटी का पेपर। अब मेजर क्वेश्चन आता है क्या इस साल एसएसटी का पेपर टफर होगा? तो देखो एसएसटी का सिलेबस कम हो गया है, है ना, लास्ट ईयर बहुत ज्यादा था, तो एक तरीके से आपके लिए अच्छा है, आपको कम प्रिपेयर करना होगा और आप कम चैप्टर से आपको ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, तो थोड़ा इजी होगा। बट कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस बढ़ गए हैं, दैट मीन्स कि आपको logic based, concept based question ज्यादा आने वाले हैं और इस साल मुझे लगता है आएंगे भी ज्यादा कंफ्यूज करने वाले, तो आपको कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से पढ़ना है। तो it is not like tough होगा या ईजी होगा, it is about how you prepare. Preparation अच्छी होगी तो कोई भी पेपर ईजी होगा, ठीक है। That is it. I hope आपको आज का सेशन अच्छा लगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Do not forget to share this video with your friends guys, share कर दो and subscribe to the channel Vedantu class 9 and 10। Uh, उसके अलावा हम लोग हमारा पूरे हफ्ते मैराथन सेशंस चल रहे हैं, एनसीईआरटी से लाइन बाय लाइन हम आपको पढ़ा रहे हैं। मेरा नेशनलिज्म इन इंडिया का एनसीईआरटी सेशन हो चुका है। अगले हफ्ते या तो हम प्रिंट कल्चर करेंगे या rise of nationalism in Europe करेंगे। That is going to happen on Wednesday. Make sure that you come for that session. Subscribed हो गए आप चैनल पे, घंटी का बटन दबाया होगा तो आपको नोटिफिकेशन जरूर आएगा। This is your master teacher Surabhi Gupta signing out. See you in the next class.